पता नहीं क्यों आजकल मरीज़ कम होते जा रहे हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा धंधा चौपट हो जाएगा। कुछ तो कुछ करना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है और साथ ही मेरी बीवी की तबीयत भी ज़्यादा खराब है।
अच्छा क्या हुआ तुम दोनों को? कोई तकलीफ़ हुई है क्या?
अरे डॉक्टर साहब, क्या बताऊँ मैं? कल हम एक शादी में गए थे ना तो वहाँ पे खाना कुछ ज़्यादा ही खा लिया। अब समझ नहीं आ रहा है कि खाने की वजह से हुआ है या फिर कोई और वजह है। हम दोनों को उल्टियाँ और चक्कर और ऐसा लग रहा है कि बस जान निकलने ही वाली है। समझ नहीं आ रहा डॉक्टर साहब, देखकर बता दीजिए कि हुआ क्या है।
अरे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं देख कर दवा दे दूँगा। तुम कुछ ही घंटों में ठीक हो जाओगे। ऐसा इसलिए होता है कि ज़्यादा खाना खा लेने की वजह से ना पेट में एसिड बनने लगता है, समझे?
हाँ डॉक्टर साहब, आप सही कह रहे हैं। चलिए चल के देख लीजिए, हम बहुत बीमार हैं।
हेलो मैडम, ठीक हो? आपकी तबीयत कैसी है?
डॉक्टर साहब, कल हम शादी में गए थे ना, मुझे लगता है कि मैंने ज़्यादा खाना खा लिया। वो क्या है ना, सुबह से शादी में जाने के लिए कुछ खाया तो था नहीं, और जैसे हम शादी में पहुँचे, बहुत मज़ेदार खाना देखकर मेरी जीभ लपलपाने लगी और मैं ऐसे खाने पे टूटी जैसे कभी खाना मुझे मिला ही ना हो।
अरे कोई बात नहीं, होता है कभी कभी बाहर का खाना खाने का मन होता है ना तो हम इसी चक्कर में ज़्यादा ईटिंग कर लेते हैं। अब ज़्यादा ईटिंग करने के बाद ना हमारी तबीयत भी ख़राब हो जाती है। ऐसा हर बार नहीं होता, मगर ये है कि कभी कभी हो जाता है।
हाँ डॉक्टर साहब, हम तो डर ही गए थे कि पता नहीं क्या हुआ, क्योंकि जब से शादी में आए हैं ना, तब से हम जो है ना बीमारी हैं। कभी उल्टी आ रही है, कभी नींद नहीं आ रही, कभी चक्कर आ रहे हैं। इसीलिए डॉक्टर साहब, जैसे ही आपका क्लिनिक खुला वैसे ही हम दौड़े चले आए।
<laughs> अरे कोई बात नहीं, हो जाता है। आइए, और घबराने की कोई बात नहीं है। मैं देखकर सब बता दूँगा कि आपको हुआ क्या है।
ठीक है डॉक्टर साहब।
देखिए, मैंने सब टेस्ट कर लिए हैं। आपको थोड़ा बुखार और दस्त हो गया है, जिसकी वजह से आपको वॉमिटिंग हो रही है। ठीक है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है।
देखा, मैंने कहा था ना कि तबीयत ठीक हो जाएगी और हमें कुछ नहीं हुआ है। तुम फालतू में ही घबरा जाती हो और मुझे भी डरा देती हो। हाँ, मैंने ही तो डराया है, तुम ही तो कह रहे थे कि इतना खाना खाने की ज़रूरत क्या है? और देखो ना, अब हम इतने बीमार हो गए। कल से कह कह कर तुमने मेरे सर में दर्द कर दिया है। बस मौका मिलते ही लड़ना शुरू कर देती है। पता नहीं इस बुढ़िया को कब चैन आएगा। डॉक्टर साहब, आप दवाई लिख दीजिए। मैं इस बुढ़िया का आज खेल ही खत्म कर देता हूँ। वो वो मैं वो मैं वो मैं, मेरे मुँह से गलती से निकल गया। मतलब मेरा कहने का मतलब ये नहीं था, तुम गलत समझ रही हो। हाँ मैं तो गलत ही समझ रही हूँ। घर चलो, तुम्हारी आज ना कुटाई कर दी तो मेरा नाम भी चंद्रकला नहीं। डॉक्टर साहब, वो बुखार के साथ साथ ना थोड़ी पेन किलर भी दे देना और चोट पे लगाने वाली थोड़ी ट्यूब भी दे देना।
मगर चोट तो तुम्हें लगी नहीं है ना?
अरे डॉक्टर साहब, आप नहीं जानते, आपकी शादी हो गई है क्या?
नहीं, अभी तो नहीं हुई है, बट अच्छी लड़की जब मिल जाएगी तो मैं ज़रूर कर लूँगा।
डॉक्टर साहब सही है, शादी करिएगा भी मत, चोट लगी नहीं है, लग जाएगी घर जाकर, इसीलिए दवा मांग रहा हूँ।
कब जाकर लगेगी चोट? मैं कुछ समझा नहीं।
अरे डॉक्टर साहब, आप भी किसकी बातों में आ रहे हैं? आज इनका अच्छे से स्वागत होगा ना, और स्वागत होते होते चोट भी लग सकती है, तो आप दवाई दे ही दीजिए, क्या पता कितनी चोट लग जाए।
अच्छा स्वागत है। सही बात, अच्छी बात है। मैं अभी बढ़िया सी दवाई लिख कर देता हूँ जिससे चोट पे लगाने के बाद जलन भी नहीं होगी।
जलन तो मेरे सीने में हो रही, न जाने ये बुढ़िया मेरे साथ क्या करेगी। हे भगवान, किस घड़ी में मैंने वो शब्द बोले होंगे जो मैंने उस वक्त बोले थे। कोई बात नहीं डॉक्टर साहब, हम चलते हैं, ठीक है? क्या पता कल फिर आना पड़ जाए।